ना, उनको खुद पता है कि वो लोग नहीं बोल सकते हैं। अपने मुँह से बोलते हैं कि तुम जो चीज़ हो कोई नहीं बोलेगा।
ये लोग मिल करके ऐसे दिमाग में कचरा भर दिए, इतना जहर भर दिए, हम निकालने की भी कोशिश किए तो उसका लोग अलग मतलब निकालने लगे।
हम्म। दुश्मन बना दिए हैं आप दूसरों
उस जहर को हम निकालना चाहें लोगों के दिमाग से तो दिमाग लगाने लगे कि यार क्यों ऐसा कर रहे हैं, कुछ तो है।
कि मैं वीडियो बनाना ही छोड़ दूँगी, मैं दिल्ली चली जाऊँगी, मैं बिल्कुल भी सोशल मीडिया पे नहीं रहूँगी। मैंने ये भी सोच लिया था कि अब मैं सोशल मीडिया पे रहूँगी ही नहीं, दिल्ली चले जाऊँगी, अच्छा खासा हस्बैंड जाएँगे, काम करेंगे जो करते थे, घर में हाउस वाइफ की तरह रहेंगे। क्योंकि क्या फ़ायदा, सब मज़ा लेने वाले हैं जब, तो कौन मजबूरी समझेगा? कोई मजबूरी तो समझेगा नहीं, क्या बात है क्या बात नहीं है।
गलत है, ऐसे मत करो, तो समझिए वो अपना है। लेकिन चार लोग यदि ये कह रहे हैं बहुत अच्छा की, बहुत बढ़िया की, तो समझो कि वो लोग मज़ा लेने वाले हैं। वही इनके साथ भी है, वही मेरे साथ भी हुआ है।
और इतनी चीज़ों से ये सीख तो मिल गई। अभी भी कहती हूँ भगवान के भरोसे चैनल आए ना आए कोई बात नहीं, भैया भी जानते हैं कि मेहनत करूँगी तो चैनल खड़ा हो जाएगा।
इनसे बात करेंगे लोग तो ऐसे कर रहे थे कमेंट ना कि हम ही चैनल डिलीट करवाएँ, तो मुझे मेरे अंदर भी एक डर था कि इनसे इनके पास फ़ोन करके कुछ भी बात करते हैं तो लोग इतनी बुराई फैला दी हैं, तो कहीं ये भी गलत ना सोच लें मेरे बारे में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. जेपी भैया हैं और इधर राधा राज हैं। आप लोग देखे होंगे किस तरीके से वीडियो आ रहा था चैनल पर और लगातार जो कंट्रोवर्सी थी वो बढ़ रही थी कहीं ना कहीं। अभी अभी जेपी भैया पहुँचे हैं और बातचीत किए हैं किस तरीके से, लेकिन कहते हैं ना जब बुरा दौर आता है तो हर तरफ से आता है। जब मैं सुबह यहाँ पे पहुँचा करीब 10-11 बजे स्टूडियो पर, राधा राज को रोते हुए देखा तो मैं सोच रहा था कि इंसान रोता क्यों है। लोग बता रहे थे राधा राज जब खा रही थी तब भी रो रही थी, सुबह उठी तब भी रो रही थी। ऐसा मतलब कि वीडियो में जब समझौता हुआ गोरखपुरिया भौजी से तब भी वीडियो बना रही थी, रो रही थी। तो ये कहीं ना कहीं अच्छा भी दौर आता है किसी के लिए, बुरा भी दौर आता है। शायद राधा राज के लिए एक बुरा दौर था, एक बुरा सपना है राधा राज के लिए जो इस तरीके से चल रहा था। उसी दौरान जो है इनका जब चैनल डिलीट हो जाता है, तीन तीन चैनल, और भैया ने बता रही थी राधा राज कि भैया ने मेरे लिए मेहनत किया है और लगातार आगे बढ़ाया है, तमाम प्रकार की चीज़ें। बहुत बहुत स्वागत है भैया,
धन्यवाद जो आपके आपने यहाँ पे हमको बुलाया। और चलिए आगे कुछ।
क्या कहना चाहेंगे, अब सारे गिला और शिकवा दूर हो गए हैं?
बिल्कुल एकदम सब कुछ जो भी था हम लोगों के बीच में जै, जैसी भी कन्फ्यूजन थी सब कुछ ख़त्म हो गया है।
हम्म हम्म
और हम तो यही कहेंगे, कामना करेंगे सब लोग मिलकर काम करें, हम लोग भी काम करें।
बस।
राधा राज रो रही थी, अपने ब्लॉग भी देखा होगा, लोग आपको बता भी रहे थे। राधा राज जब मैंने अब पहली बार ऐसे किसी को रोते हुए देखा है, अमूमन वैसे तो देखता रहता हूँ, लेकिन हमेशा मतलब कि हर तरीके तरफ से जब परेशानी आती है किसी एक व्यक्ति को तो रोने लगता है, सोचता है मेरे ज़िंदगी में अचानक से हो क्या गया। तो आप भी देखते होंगे तो आपको कैसा फील हो रहा है?
आ, मुझे बुरा लग रहा था और बुरा लगा, इसी वजह से हम यहाँ आए और सारी बातों को क्लियर करने के लिए। हालांकि ये वीडियो बनाना, इस तरह से न्यूज़ में आना बिल्कुल नहीं चाह रहे थे हम लोग। हम लोग काफ़ी देर बैठ करके जो भी कन्फ्यूजन था उसको दूर करने की कोशिश की और दूर कर लिए। तो फिर अब आ, आपके सामने रखते हैं। रीज़न ये था ना कि ये तीसरे की वजह से हो रहा था, जो भी हो रहा था तीसरे की वजह से हो रहा था। इतना लोग कन्फ्यूजन में डाल दिए, दिमाग में इतनी बुरी बुरी चीज़ें भर दिए, मेरे भी इनके भी, और इस वजह से इन्होंने मेरे खिलाफ वीडियो बनाया, मुझे बहुत बुरा लगा। इस वजह से हमने वीडियो बनाया, इनको बुरा लगा, इस वजह से रो रही थी। तो उसके लिए देखिए हम क्षमा भी मांगते हैं, हम बिल्कुल नहीं चाह रहे थे इस तरह से करना। और वीडियो में इनको जो बोले हैं बोले ही हैं, फिर लास्ट में जाते जाते कुछ अच्छी चीज़ें भी बताएँ, समझाएँ भी लोगों को। फिलहाल उस वीडियो से मुझे बिल्कुल संतुष्टि नहीं मिली। पहली बार ऐसा हुआ, हमने वीडियो बनाया और चैनल पे डाला, यहाँ तक कि व्यूज़ भी उस पर अच्छा आ रहा था, लेकिन मुझे उससे संतुष्टि नहीं मिली।
कौन लोग थे और क्यों चाहते थे ऐसा?
देखिए, हम लोग बैठ कर के यहाँ पे झगड़े को ख़त्म कर रहे हैं, तो इसलिए नाम लेना उचित नहीं समझते हैं और नाम लेंगे भी नहीं किसी का। बस ये समझिए कि हमारे अपने ही लोग थे जो हमको भी भड़का रहे थे, इनको भी भड़का रहे थे। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना, उनको मिर्च मसाला चाहिए। जब दो लोगों में कलेश होता है ना, उनको बहुत आनंद आता है, मज़ा आता है, और उसी का वो आनंद उठा रहे थे और और भी चाह रहे थे आगे उठाने के लिए। लेकिन हम लोग यहाँ बैठ कर के सब कुछ क्लियर कर लिए। अब कुछ लोगों को तो समझिए कि ये जो वीडियो देखेंगे ना, कुछ लोगों को बहुत बुरा लगेगा और कुछ लोगों को अच्छा लगेगा। तो बुरा उन्हीं को लोगों को लगेगा जो लोग चाह चाहते थे, जो लोग हम लोगों के दूसरे वीडियो का इंतज़ार कर रहे थे कि राधा का वीडियो आए, फिर राधा के बाद मेरा क्या होगा, मैं कौन सा वीडियो डालूंगा, जो इंतज़ार कर रहे थे उनको बुरा लगेगा।
जो बुरा चाहते हैं। अच्छा जेपी भैया, आपके बारे में कहा जाता जब गोरखपुर में कोई ब्लॉगर नहीं था उस समय आपने अपने चैनल को स्टैंड किया था, तो कैसे कहाँ से ख्याल आया था और राधा राज कब आपसे जुड़ी?
जी। राधा राज करीबन दो साल हो गए जुड़े।
क्या कैसे मुलाकात हुई थी फर्स्ट?
बस ऐसे ही मिस्टर विष्णु राज थे, मालती थी, उनका वीडियो स्टार्टिंग से शूट करना स्टार्ट किए, फिर धीरे धीरे करके ऐसे और भी यूट्यूबर जुड़ने लगे, तो वीडियो वायरल होने लगी, वीडियो चलने लगी, तो धीरे धीरे सबके पास वीडियो पहुंचने लगा। तो हमारे स्टूडियो से करीबन तीन से चार किलोमीटर की दूरी पे रहती हैं। तो ये भी मुलाकात की, बताई, अपना पहचान बताई कि हम यहीं से रहने वाले हैं, मेरा भी सपोर्ट करिए। तो लोगों का मिलजुल करके काम करने में बहुत मज़ा आता था। कोई नया आता था, उनके साथ जुड़ना, उनके साथ काम करना बहुत अच्छा लगता था। बस ऐसे ही भी जुड़ी और काम करना हम लोग स्टार्ट किए, तो धीरे धीरे करके इनका भी चैनल ग्रोथ किया, अच्छा ग्रोथ किया, इनकी मेहनत से ग्रोथ किया और इनका एक फेस वैल्यू बना। और फिर हम लोग मिल करके म्यूजिक चैनल के लिए भी काफ़ी गाने, अच्छे अच्छे गाने लेकर आए।
और इस तरह से काम करते रहे।
काम जो है अच्छे से सारा कुछ चल रहा था।
जी, जी, बिल्कुल, जो भी चल रहा था अच्छा चल रहा था।
कितना मेहनत करती थी राधा राज चैनल पर?
अ, बहुत मेहनत करती थी और जो भी गाने होते थे मन से काम करती थी, अच्छा लगता था काम करके।
राधा राज मेहनत से काम करती थी।
जी, जी, बिल्कुल।
राधा जी सारे गिले शिकवे दूर हो गए हैं।
हाँ, मैंने भैया ने भी अपनी बात रखी, मैंने भी अपनी बात रखी। बस मुझे ये बुरा लगा कि भैया ने बोला, भाई जे मैंने मेरा शुरू से है, मेरे वीडियो में भी है, मैंने भैया के सामने भी ये बात बोल रही है और आज भी यही बोलूँगी कि रमाकांत भैया, जेपी भैया के अलावा मुझे कोई तीसरा बोलेगा तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। और सेम ऐसा ही हुआ कि जब तक लोग मुझे भड़काते थे, चाहे कुछ कहते थे, तब तक मैंने कोई सवाल नहीं उठाया था। जब मेरे पास निर्जला की रिकॉर्डिंग आई तभी मैंने इस बात को कहा कि तुम कौन होती हो बोलने वाली। उसमें मैंने गुस्से में वीडियो बनाया तो भी लोग बाग टिप्पणी करने लगे, अरे ऐसे नहीं ऐसे जवाब दो, ऐसे नहीं ऐसे जवाब दो। मतलब कहीं ना कहीं उस रिकॉर्डिंग से लेके बातों को बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई। अब बड़े होते होते फिर लास्ट में अंजाम आप अंजाम आप लोगों ने देखा ही, जो जो भी था भैया ने गुस्से में वीडियो बनाया। और बस यही कहूँगी कि भैया गलती हुई थी, माफ़ी मांग रही हूँ, पहले भी माफ़ी मांगी थी, आज भी माफ़ी मांग रही हूँ। और भैया का फ़ोन, भैया के फ़ोन में वीडियो बन रहा है और मैं आज भी माफ़ी मांग रही हूँ। और मैं भैया से खुद कहूँगी कि भैया इस चीज़ को क्लियर करें, जो मेरे पे सवेरे जो जो इंजाम लगे तो भैया खुद अपने मुंह से कहेंगे तो मेरे मुँह, मेरे सर पे रहेगा वो एक कलंक हटेगा बस।
बिल्कुल, देखिए अ, हम तो इसीलिए तो आए ही थे। हम तो पहले स्टार्टिंग में बोल दिए, उस वीडियो बना करके पहली बार ऐसा हुआ, मुझे उससे अच्छा नहीं लगा, मुझे गिल्टी फील हुई वीडियो बनाने के बाद, क्योंकि कभी भी इस तरह का हम वीडियो नहीं बनाए थे, किसी के ऊपर इस तरह से भड़कना, इस तरह से बोलना, जो भी हम उसमें लैंग्वेज यूज़ किए थे बिल्कुल गलत।
पाँच मिनट का वीडियो तो बना, ब्लॉगिंग ही नहीं करना, करते थे।
बिल्कुल सही है।
हम खींचते थे पंद्रह छः सात मिनट का हम खींचते थे और आज एक घंटे का ब्लॉग बनाए थे।
अ, मुझे इतना कॉन्फिडेंस होता था, मुझे इतना कॉन्फिडेंस होता था, कभी भी ऐसे होता था तो मोबाइल ऐसे पकड़ा देते थे इनको। ब्लॉग चैनल मेरा भी है happy yatra के नाम से, तो उस पर मेरी कोई फेस वैल्यू नहीं है। चैनल मेरा है लेकिन कोई फेस वैल्यू नहीं है। जितने लोग जुड़ते थे, काम करते थे, उन्हीं सबका फेस वैल्यू, उन्हीं लोगों की वजह से चैनल हमारा चलता है। जितने भी चैनल है, म्यूजिक चैनल पे हम काम भी नहीं करते, क्योंकि वीडियो में हम आना नहीं चाहते और आते भी नहीं हैं। मेरा तो कुछ और अलग ही इंटरेस्ट रहा है, उसको लेकर के काम करते थे। तो राधा को हमेशा फ़ोन पकड़ा देते थे, राधा ब्लॉग पाँच मिनट का ब्लॉग होना चाहिए तो पाँच मिनट ही खींच लेती थी। तो ऐसे काम कर रहे थे, अच्छा लग रहा था। लेकिन इस बीच कुछ ऐसे लोग आ गए, अब उनके बारे में क्या कहा जाए, उनके बारे में भी जो बोला जाएगा तो वो भी गलत ही होगा। लोग सोचेंगे कि मैटर हम लोग ख़त्म कर लिए, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए आप लोगों को। मेरे मुंह पे कुछ और, इनके मुंह पे कुछ और, किसी को इ-, इतना नीचे गिरा देना, किसी के लिए इस तरह से बातें बोल देना बिल्कुल गलत है। और आवेश में आकर के हम भी वीडियो बना दिए, ये भी वीडियो बना दिए, अरे होना ये तो चाहिए, मान लीजिए गलती कर रही तो चार लोग मिल करके इस तरह से बोले कि राधा गलत है, ऐसे मत करो, तो समझिए वो अपना है।
लेकिन चार लोग यदि ये कह रहे हैं बहुत अच्छा की, बहुत बढ़िया की, तो समझो कि वो लोग मज़ा लेने वाले हैं। वही इनके साथ भी है, वही मेरे साथ भी हुआ है।
और इतनी चीज़ों से ये सीख तो मिल गई। अभी भी कहती हूँ भगवान के भरोसे चैनल आए ना आए कोई बात नहीं, भैया भी जानते हैं कि मेहनत करूँगी तो चैनल खड़ा हो जाएगा।
बिल्कुल। देखिए, इससे लोगों को सीखना चाहिए और ऐसा लोग मिल करके काम करें ना, आने वाले जनरेशन भी कुछ सीखे हम लोगों से। ऐसा ना हो कि कल को बोले कि मेरे पापा ऐसे वीडियो बनाते थे, मेरी मम्मी ऐसी वीडियो बनाती थी, ये बिल्कुल मत करिए। कुछ ज्ञान की भी बातें किया करिए, कुछ अच्छी चीज़ अपने ब्लॉग में दिखाइए। यदि डेली रूटीन दिखा रहे हैं तो डेली रूटीन के साथ साथ और भी अच्छी अच्छी चीज़ों को दिखाइए। ऐसा नहीं कि कलेश, लड़ाई, मार झगड़ा, इससे व्यूज मिल जाएगा, लेकिन आने वाला जनरेशन ख़राब हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। कुछ नए बच्चे भी हैं जो पढ़ाई के साथ साथ वीडियो भी बनाना चाहते हैं, तो लोग क्या सीखेंगे कि भाई जब हम लोग लड़ेंगे, जब हम लोग लड़ेंगे, कंट्रोवर्सी करेंगे, वही वीडियो चलेगा, अच्छा वीडियो बनाएंगे तो नहीं चलेगा।
वो भी कंट्रोवर्सी करना चाहेंगे।
तो ऐसा बिल्कुल मत करिए, अच्छे लोगों का सपोर्ट करिए, जो अच्छा वीडियो बनाते हैं, जो मेहनत करते हैं, कोई भी हो, उनका सपोर्ट करिए। सबसे यही कहना चाहेंगे। और
राधा, आज पूरे दिन भर आप रोई हैं, गुस्साई हैं।
नहीं, गुस्सा नहीं है, बस रो रहे थे और कोई ऐसी बात नहीं है। अब बस ये सोच रहे थे मतलब दूसरा कोई बोल रहा है तो दूसरे से तो लड़ सकते हैं, लेकिन जो हमको यहाँ तक लाए थे, चाहे जो संभाल रहे थे, जब उन्होंने आज ऐसे बोल दिया तो आज कहीं ना कहीं बहुत टूट गई थी मैं। लेकिन भैया आए तो वही हिम्मत फिर से हो गई है। और मैंने वीडियो में, आज के ब्लॉग में बोला भी था कि मैं वीडियो बनाना ही छोड़ दूँगी, मैं दिल्ली चली जाऊँगी, मैं बिल्कुल भी सोशल मीडिया पे नहीं रहूँगी। मैंने ये भी सोच लिया था कि अब मैं सोशल मीडिया पे रहूँगी ही नहीं, दिल्ली चले जाऊँगी, अच्छा खासा हस्बैंड जाएंगे, काम करेंगे जो करते थे, घर में हाउस वाइफ की तरह रहेंगे। क्योंकि क्या फ़ायदा, सब मज़ा लेने वाले हैं जब, तो कौन मजबूरी समझेगा, कोई मजबूरी तो समझेगा नहीं, क्या बात है क्या बात नहीं है। और हाँ, ये बात सच है, पहले मुझे जो लोग कहते थे कि ऐसे बोलते हैं वैसे बोलते हैं, तब मैं यकीन नहीं करती थी। जब मुझे रिकॉर्डिंग मिली मालती की बहन शांति के फ़ोन से, मिली नहीं थी, वो भी मुझे, वो भी एक भूमिका बनाई गई थी कि कहा जाए मिली थी, मिली नहीं थी, खुद से वो दिया गया था रिकॉर्डिंग, खुद से ही दिया गया था वो रिकॉर्डिंग। अच्छा, दूसरी बात, मैंने जब वो रिकॉर्डिंग सुनी ना, तो मैंने सोचा कि मतलब मेरा जो, मेरा जो मन है ये था कि निर्जला ने मुझे ऐसा क्यों बोला, मेरा जो मन था मुझे ऐसा क्यों बोला, ये कौन होती है बोलने वाली, तुम जेपी भैया के दिल की, मतलब वहाँ पे मेरा कुछ और अलग हो गया था। मैं रिकॉर्डिंग सुनने के बाद मेरा अलग ही मैटर हो गया था कि जेपी भैया को तुम समझती हो, हम नहीं समझते, जेपी भैया तुम्हें मानते हैं, हमें नहीं मानते। बस इसी गुस्से में मैंने एक वीडियो बनाई जो पार्ट वन पार्ट टू, रमाकांत भैया का फ़ोन धड़ाधड़, भैया का फ़ोन नहीं आया, रमाकांत भैया का फ़ोन आया धड़ाधड़ की वीडियो अनलिस्ट करो अनलिस्ट करो। तो वो गए, मेरे हस्बैंड गए थे ऑटो सर्विस कराने, तो आए नहीं, जब आए तो फ़ोन किए तो वो डिलीट कर दिए, और जब डिलीट कर दिए तो अनलिस्ट कर दिए, डिलीट नहीं किए, हम लोग प्राइवेट कर लिए वीडियो। फिर पता चला कि थाने पे गए थे भैया, ये थे रमाकांत भैया थे, गए थे थाने पे, गए थे भैया, गए थे कि नहीं गए थे थाने पे?
बिल्कुल नहीं गए थे, इसका हम प्रूफ दे सकते हैं, नहीं गए थे। लेकिन ये खबर इनके तक पहुंचाई गई, कैसे पहुंचाई गई अब उसको भी क्या सामने रखा जाए, वो सब कुछ सबको पता है।
लोग
ले
हाँ और
भड़काने के लिए भड़का रहे थे।
भड़काने के लिए
मुझे बताया गया रमाकांत भैया, जेपी भैया और
मेरे जीजा जी भी थे।
हाँ जीजा जी भी थे, आपके भतीजे थे, और जो आज आपकी जिसकी मैंने रिकॉर्डिंग सुनाई है, हाँ
और हाँ। हाँ दे नहीं नहीं वो वो नहीं थी वो।
वो नहीं, वो नहीं, वो भी थी और वो भी थे, क्या नाम है जिसकी एक और रिकॉर्डिंग मैंने सुनाई है, सिंगर
हाँ। नहीं नहीं अच्छा शायद मुझे याद नहीं आ रहा है, शायद थे।
नीरज।
लेकिन हम लोग गए थे, जैसे जो भी चल रहा था, ये हुआ कि राधा के घर पे जा कर के मिलते हैं, इनको समझाते हैं, जो भी कन्फ्यूजन उसको दूर किया जाए, इस तरह से कब तक चलेगा। हम भी नाराज़ थे, गुस्से में थे, आवेश में थे। हम इनके घर जा रहे थे तो मेरी सिस्टर थी, मना कर रही थी कि बाबू वहाँ पे मत जाओ और जो भी चीज़ें हैं और बुला करके स्टूडियो सब लोग रहेंगे, क्लियर करिए। उसके बाद बोले नहीं हम जाएंगे। तो मेरी सिस्टर थी, जीजा के पास फ़ोन किया, बोली कि उनको समझाइए वो ऐसे ऐसे कर रहे हैं। तो तुरंत मेरे पास फ़ोन किए, वो कचहरी में अक्सर आते जाते रहते हैं, काम धाम करते हैं। तो वो बुलाए कि, कि यहाँ पे आओ सब लोग और मिल कर के बात करते हैं और साथ में हम भी चलेंगे, क्योंकि वो गाड़ी चलाते हैं तो चारपहिया से हम लोग जाने वाले थे, हम काफ़ी डिस्टर्ब थे। तो बोले कि नहीं अकेले नहीं जाना, हम भी चलेंगे। तो हम लोग चले गए वहाँ पे उनको लेने के लिए, बल्कि वहाँ पे डिस्कस हो रहा था, ये हम नहीं कहेंगे कि मेरा नाम लेकर के इस तरह से बोला जा रहा है, तो डिस्कस हो रहा था कि क्या किया जाए, एफआईआर किया जाए, क्या किया जाए। फिर हम लोग आपस में डिस्कस करके नहीं, पहले राधा से मिलेंगे, बातचीत करेंगे, उसके बाद हम लोग इस तरह का कदम उठा सकते हैं, सोच सकते हैं, लेकिन मिलने के बाद। लेकिन इनके तक बात पहुंचाया गया कि हम लोग कोतवाली में गए एफआईआर करने,
फिर मैंने फिर मैंने
थाने में गए,
थाने में गए,
जब मेरे को पता चला कि था हाँ
मतलब भड़काया गया आप लोगों को।
भड़काया गया।
कि थाने पे केस करने गए हैं, एक लड़की के ऊपर तुमने आवाज़ उठाया तो केस करने गए। मैंने ठीक है, अगर केस करने गए हैं, अगर उसकी बात सुनेंगे तो मेरी बात भी तो सुनेंगे, दोनों पक्ष की बात सुनेंगे।
बिल्कुल।
फिर मैंने रमाकांत भैया को गुस्से में फ़ोन किया, मुझे जो आया मैंने बोला, मेरे मुंह में जो आया वो मैंने बोला, वो उनके फ़ोन में भी रिकॉर्डिंग होगी, मेरे फ़ोन में भी रिकॉर्डिंग है। उन्होंने बोला पागल है, पागल है, ऐसा कोई बात नहीं है। रमाकांत भैया ने साफ झूठ बोला कि थाने तक कोई नहीं गया था। उन्होंने ये भी नहीं बताया कि मतलब ऐसे ऐसे मैटर था, कुछ नहीं। उन्होंने कोई थाने पे नहीं गया, मैं काम कर रहा था और अभी जा रहा हूँ स्टूडियो पे, देखता हूँ अगर कोई गया होगा तो उनके लतिया तोहरे लग लेके आई। मैंने बोला भैया जल्दी जाइए। वो गए, फिर फ़ोन किए कि यहाँ से कोई थाने पे नहीं गया रहा था। फिर भी रमाकांत भैया ने झूठ बोला कि यहाँ से कोई थाने पे नहीं गया। फिर भी मैंने बोला कोई बात नहीं, जान दो। जब मैटर घर पे आके सेट आउट हो गया तो मैंने कुछ नहीं बोला। उसके बाद मैटर सेट आउट हो गया।
तो लेकिन लोग जो है भर रहे थे।
हाँ हाँ, जब जब ये चीज़ें
टिप्पणी कर रहे थे।
हम्म।
इनके तक पहुंच गई कि मेरे साथ कौन-कौन है और ये लोग इकट्ठा है, तो हम दिमाग खुद नहीं काम कर रहा था, ये कौन बंदा है, स्टूडियो भी जितने लोग थे, हाँ कौन बंदा ऐसे जो यहाँ तक पहुँचाया।
जो बात को पहुंचा रहा है।
तो इस चीज़ को क्लियर करने के लिए तो थोड़ा सा हम लोग भी इस तरह से प्लान किए कि नहीं ऐसा नहीं है, ये है वो है। लेकिन आज मैं क्लियर कर रहा हूँ, जो चीज़ें आपको बताया, कचहरी पे जाना, जीजा को लेकर के सारी चीज़ें ये हुआ था, प्लानिंग हो रही थी, बातचीत हुई ये, लेकिन ये हुआ कि पहले मिलेंगे इनसे फिर उसके बाद
हम्म। बातचीत के बाद कोई एक्शन लिया जाएगा। एक,
लिया जाएगा। लेकिन हम लोग अ, कसम खा सकते हैं, लोगों को सामने ला कर प्रूव कर सकते हैं, हम लोग ना तो चौकी पे गए ना तो कोतवाली में गए, मतलब ऐ- ऐसे कहीं जगह पे नहीं गए हम लोग।
एक बात को लेकर हर्ट हुई थी, पैसे को लेकर के, उसको जरा क्लियर कर दीजिए ऑडियंस को।
ऐसा भी कुछ नहीं था, अब वो भी कुछ नहीं था, ऐसे हम लोग मिलजुल कर काम करते थे, बस आवेश में।
नहीं, मैंने घर बनवाया था तो मैंने रमाकांत अक्सर मुझे रमाकांत ही भैया पैसे दिया करते थे, भैया नहीं देते थे और ना ही मैं भैया से मांगती थी, क्योंकि दोनों भैया मैं बराबर समझती थी। तो भैया खुद ही कहते थे अगर पैसे की ज़रूरत हो तो बताना। तो जब पैसे की ज़रूरत होती थी उनसे लेती थी, फिर जब मेरा पेमेंट आता था मैं भैया को दे देती थी।
अरे वो सब वो आपस में इतना तो बनता ही है, कोई भी हम, हम नहीं ले सकते, मुझे ज़रूरत रहेगी, बिल्कुल मुझे ज़रूरत रहेगी तो मैं भी इनसे, इनसे ले सकते हैं, तो ये कोई बात नहीं हुई और ये कोई बात भी नहीं होती है।
हम्म हम्म, हाँ भाई साथ साथ काम कर रहे हैं तो इतना तो है ही, जिससे रिलेशन रहेगा। अब लोगों को क्या सब विरोधियों को क्या संदेश देंगे यहाँ से, क्योंकि जो लोग चाहते हैं कि आप टूट करके बिखर जाओ, जेपी भैया बिखर जाएं, अलग हो जाएं,
क्या देंगे? हाँ, क्योंकि यूट्यूब पे तो आप लोग जानते ही मेरे तीनों चैनल मेरे हाथ में नहीं है। एक जो अभी नया क्रिएट हुआ है,
ऑडियंस ने हौसला दिया,
हाँ हौसला दिया सब लोगों ने दिया और अच्छा भी लगा। फिर आज एकदम मन टूट गया था कि आज से नहीं, सोशल मीडिया पे काम नहीं करना है, क्योंकि ऐसे स्टूडियो पे से ही वीडियो आना, जो फिर कहीं ये भी मुझे लगा फ़ोन करके लोग बोले कि स्टूडियो पे से वीडियो बनाओ तो तू बनावा, अब हम क्यों नहीं समझाए। जब मैं फ़ोन करती हूँ कि बताइए, सब मेरी ही गलती जब निकाल रहे हैं तो मैं किससे सफाई दूँ। स्टूडियो पे से ही वीडियो बनाया जा रहा है मेरे लिए ऐसा ऐसा उल्टा भला, और हालांकि आज तक उसने उस, उसने मुझे कुछ बोला नहीं था, ना हाइपर ने ना निर्जला ने, और इन दोनों को पता है कि ये दोनों मेरे सामने बोल भी नहीं सकते हैं। वीडियो में भले बोल रहे हैं लेकिन जब सामने आ जाएंगे ना, उनको खुद पता है कि वो लोग नहीं बोल सकते हैं। अपने मुंह से बोलते हैं कि तुम जो चीज़ हो कोई नहीं बोलेगा।
ये लोग मिल करके ऐसे दिमाग में कचरा भर दिए, इतना जहर भर दिए, हम निकालने की भी कोशिश किए तो उसका लोग अलग मतलब निकालने लगे।
हम्म दुश्मन बना दिए हैं आप दूसरों।
उस जहर को हम निकालना चाहें लोगों के दिमाग से तो दिमाग लगाने लगे कि यार क्यों ऐसा कर रहे हैं, कुछ तो है। तो इस वजह से किसी के दिमाग में यदि जहर कुछ पनप रहा तो हम अकेले नहीं निकाल सकते हैं। और ऐसा बिल्कुल मत करिए, किसी के साथ मत करिए, चाहे वो राधा हो, चाहे हम हो, चाहे निर्जला हो, चाहे हाइपर, मतलब जितने भी लोग हैं किसी के साथ ऐसा मत करिए।
और कुछ लोग हैं जो मतलब
एक चीज एक चीज और एक लास्ट सवाल रहेगा भैया कि इनका जो सबसे ज़्यादा मलाल था, दुख था कि मैं भैया की स्टूडियो से जुड़ी रही और भैया के साथ जुड़ी रही, भैया मेरे गार्जियन रहे, लेकिन मेरा तीन तीन चैनल चला जाता, भैया मेरे सपोर्ट में नहीं खड़े होते हैं एज ए गार्जियन, जिस तरीके से पहले रहे हैं।
जी। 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 वो हमारे इनके बीच अनबन हुई थी और इस वजह से हम सामने नहीं आए।
और कहीं ना कहीं मुझे डर भी लग रहा था यदि हम इनसे बात करेंगे, लोग तो ऐसे कर रहे थे कमेंट ना कि हम ही चैनल डिलीट करवाएं, तो मुझे मेरे अंदर भी एक डर था कि इनसे इनके पास फ़ोन करके कुछ भी बात करते हैं तो लोग इतनी बुराई फैला दी हैं, तो कहीं ये भी गलत ना सोच लें मेरे बारे में, इसलिए फ़ोन नहीं कर रहे थे। लेकिन इत्तेफाक देखिए, थोड़ी सी चूक हो गई, इनसे थोड़ी सी हुई, थोड़ी सी मुझसे हुई, कि जिस दिन इनका वीडियो आता है उस दिन इनके सपोर्ट में हम वीडियो ही बनाते हैं। अलग अलग चैनल पे चार मिलियन प्लस चैनल के लिए एक वीडियो बनाते हैं और अपना लगभग पाँच लाख सब्सक्राइबर के लिए भी एक वीडियो बनाते हैं, जो कि वीडियो हम आप सबको दिखाए भी हैं। वीडियो अभी मेरे फ़ोन में है। वीडियो इनके तरफ से वीडियो बनाए थे, इनके सपोर्ट में वीडियो बनाए थे कि राधा राज का चैनल डिलीट हो गया है, इनका सपोर्ट करिए। आज इनका हुआ, कल आपका भी हो सकता है, इनके लिए नहीं कोई खड़ा होगा तो कैसे आपके लिए खड़ा होगा। और जो हम लोगों के बीच हुआ था उसको हम भूल गए एक तरह से, इस तरह के करके वीडियो बोल करके बनाए थे। लेकिन जैसे इनका वीडियो आता है तो हम भी आवेश में आ जाते हैं, गुस्से में आकर के वो वीडियो अपलोड नहीं करते हैं। और शायद वो वीडियो अपलोड कर दिए होते, इनसे पहले शायद अपलोड कर दिए होते तो इनका वीडियो नहीं अपलोड हुआ होता, ना तो ये सारी बातें हुई होती। शायद ये हमको एक अलग नज़रिए से देखना स्टार्ट कर देती, बातचीत भी सब कुछ सही हो जाता। बस ये कुछ क्षण की वो मिस्टेक थी और वो पहले भी हमारा वीडियो अपलोड हो गया होता तो राधा मेरे बारे में बिल्कुल ऐसे नहीं बोलती और ऐसा वीडियो भी नहीं बनाती, मुझे पूरा विश्वास है।
चलते चलते राधा जी क्या कहेंगे?
यही कहेंगे कि बस अपने काम से मतलब रखिए सब लोग, क्योंकि अंजाम तो देख ही लिया हम लोगों ने, अब किसी के बाद में तो हम लोग आएंगे नहीं। जो बात पहले भी हम किसी से सुनते थे तो भैया से हम डायरेक्ट कह देते थे भैया ये बात ऐसे है, ये बोलते भी थे कि हाँ ऐसे ना ऐसे है। मैं डायरेक्ट पूछती थी, मेरी शुरू से आदत है कोई भी बात है डायरेक्ट पूछना, डायरेक्ट डांटना, डायरेक्ट बोलना, डायरेक्ट समझाना, शुरू से मेरी ये आदत है। और इसी तरीके से अगर मुझे कोई कुछ कहता था तो मैं वीडियो के माध्यम से डायरेक्ट मैं तेज़ आवाज़ में बना देती थी। तो बस ये गुस्से गुस्से में जो भी चीज़ हुआ है गुस्से गुस्से में हुआ है, और हौसला तो टूट गया था, लेकिन भैया आए तो कहीं ना कहीं फिर से हौसला बना है। बाकी का भगवान भरोसे चैनल आएगा तो भी, नहीं आएगा तो भी मेहनत तो करनी।
हौसला बढ़ा रहे हैं भैया।
बिल्कुल बढ़ा रहे हैं और आप लोगों से भी कहेंगे इनका हौसला बढ़ाइए और फिर से मेहनत से काम करें। यही नहीं सब लोग काम करें, हम भी काम करें, हम भी टूट गए थे, ऐसा नहीं है हम काम कर रहे थे खुल करके, हम भी साइलेंट होकर के बैठे थे। लेकिन जो जैसे दिल में जो चल रहा था, मिलने के बाद थोड़ा सा सुकून मिला और अच्छा लगा बहुत।
बुरा समय कहते हैं किसी को बता कर नहीं आता, किसी को ये कहता नहीं कि मैं आने वाला हूँ।
लेकिन एक सीख दे के जाता है, बुरा समय एक नई सीख दे के जाता है।
एक नई सीख दे करके जाता है। वही हुआ राधा राज के साथ, जिस तरीके से कंट्रोवर्सी हुई जेपी भैया के बीच और राधा राज के बीच। फिलहाल आप क्या सोचते हैं इस बारे में जो है हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।